हर साल 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तो आप सभी लोगों को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। लेकिन आप देखिए, जब इस तरह का दिवस मनाया जाता है तो उसका कोई उद्देश्य जरूर रहता है। तो आज हम लोग अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और भारत के परिप्रेक्ष्य में भी हम लोग इसे देखेंगे। भारत में ये अलग बात है कि आप देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी मनाया जाता है और हमारे देश में राष्ट्रीय महिला दिवस भी मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है और जो सरोजनी नायडू थी ना, उन्हीं की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और सरोजनी नायडू को आप लोग भारत की कोकिला के नाम से भी जानते थे और यूपी की वो राज्यपाल थी, पहली राज्यपाल थी और देश में किसी राज्य की पहली महिला राज्यपाल बनी थी वो। और इनके अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखेंगे तेरह फरवरी अठारह सौ उन्यासी में इनका जन्म हुआ था। दो मार्च उन्नीस सौ उनचास में इनकी डेथ हो गई थी। और भारत के कोकिला के नाम से भी आप लोग इन्हें जानते हैं। और वैसे भी आप देखिए कि देश की आज़ादी के पहले आप लोग जाइए या देश की आज़ादी के बाद देखिए, महिलाओं का जो योगदान रहा है ना, उसे हम लोग भुला नहीं सकते हैं। और आप देखिए आधी आधी आबादी लगभग महिलाओं की है और आप सोचिए अगर उन्हें आज़ादी मिलती है, वो अपना योगदान दे पाती हैं, तो हमारा देश कहाँ या दुनिया कहाँ पहुँच जाएगी। और आज के समय में तो महिलाओं के साथ भेदभाव की बात करना, उन्हें कमज़ोर आंकना, ये सबसे बड़ी बड़ी बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि कहीं कोई कमज़ोर नहीं है, वो बहुत अच्छा अपना कर्तव्य दिखा पा रही हैं, पुरुषों से भी आगे निकल रही हैं। और भारत के परिप्रेक्ष्य में हम लोग जो संवैधानिक प्रावधान है, हमारे संविधान में महिलाओं के लिए प्रावधान है, जो योजनाएँ लाई गई हैं, उन सब के बारे में, जो कानून लाए गए हैं उनके बारे में भी हम लोग जानेंगे। और अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे तो आप देखेंगे कि आपके एग्जाम में इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और जब आप लोग महिलाओं की स्थिति पर क्वेश्चंस लिख रहे होंगे, आंसर राइटिंग कर रहे होंगे, निबंध लिख रहे होंगे, तो वहां भी कई महत्वपूर्ण पॉइंट आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ, ठीक है। तो आप देखते हैं कि महिला दिवस की बात करें, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की, तो हर साल 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आयोजन किया जाता है। और आप देखेंगे कि सर्वप्रथम 1909 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आयोजन किया गया था और संयुक्त राष्ट्र संघ ने द्वारा 1977 में इसे आधिकारिक मान्यता प्रदान की थी।
और यूएन की बात करें तो आप देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है और इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इस तरह के जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं इनके बारे में भी आप लोग एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा अपने पास, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल पूछे जाते हैं। और मैं बार-बार बोलता हूं आपसे कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के जरूर देखा करिएगा। और विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में महिलाओं के प्रति सम्मान प्रदर्शन करने के उद्देश्य से इस दिन को महिलाओं के आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक उपलब्धियों के उत्सव के तौर पर मनाया जाता है। और आप लोगों को एक रिपोर्ट की अगर बात करें तो आप देखेंगे ये हकीकत भाई है कि महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा योगदान देती हैं। घर में आपने देखा होगा अपने माँ, बहन और भी आप देखिए दादी, नानी को देखते होंगे आप लोग कि सुबह पाँच बजे उठ जाती हैं और दिन भर आप देखिए कुछ ना कुछ काम करती रहती हैं और रात में दस से ग्यारह बजे जाकर आराम मिलता है उन्हें। और हम देखिए पुरुष क्या रहते हैं कि पाँच से छः घंटे कहीं नौकरी कराए, कुछ काम कर लिया तो हम सोचते हैं सब कुछ हमने ही कर लिया है। अगर हम लोग इस दिवस के ऐतिहासिक पहलू को देखें तो 28 फरवरी 1909 को संयुक्त राज्य अमेरिका में पहला राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया था। अमेरिका की सोशलिस्ट पार्टी ने इस दिन को न्यूयॉर्क में 1908 की कपड़ा श्रमिकों की हड़ताल के सम्मान में नामित किया था, जहां महिलाओं ने कामकाजी परिस्थितियों के खिलाफ विरोध किया था। और आप देखिए महिलाओं को कम वेतन दिया जाता था, अधिक घंटे काम करवाया जाता था उनसे। हालांकि अमेरिका में इसके बीज बहुत पहले बोए जा चुके थे। 1848 में आप देखिए महिलाओं को गुलामी विरोधी सम्मेलन में बोलने से रोक दिया गया था। अगर इस बार की आप लोग महिला थीम की बात करें, सब्जेक्ट की बात करें तो इक्विटी को गले लगाना लगाओ, ये इस बार की थीम रखी गई है। और अगर आप लोगों ने एसडीजी इंडेक्स पढ़े होंगे तो इसमें इंडेक्स पाँच को पढ़ा होगा, तो इसमें लैंगिक समानता हासिल करना और सभी महिलाओं और लड़कियों को सशक्त बनाने की बात की गई है। और जबकि दुनिया ने सहस्ताब्दी विकास लक्ष्यों के तहत लैंगिक समानता और महिलाओं के सशक्तिकरण की दिशा में प्रगति हासिल करने के बावजूद महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ दुनिया भर के हर किसी हिस्से में भेदभाव हिंसा जारी है। और एसडीजी में इन भेदभाव की समाप्ति की दिशा में निम्न निम्न लक्ष्य निर्धारित किए गए। कौन कौन से? महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ हर जगह भेदभाव के सभी प्रकारों को समाप्त करना है और सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों में महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ हिंसा के सभी प्रकारों की समाप्ति, जिसमें तस्करी, यौन और अन्य प्रकार के शोषण शामिल है। सभी को प्रथाओं की समाप्ति जैसे बाल विवाह, महिला जननांग की विकृति। और आप देखिए हम लोग उस समय आज़ादी के पहले आप देखिए सती प्रथा को बंद किया गया, बाल विवाह को बंद किया गया और तो आप देखेंगे क्या माना जाता था। और आप देखिए बेटी के बलिदान भी दे दिया जाता था, देवी माँ को खुश करने के लिए लड़कियों की बलि दी जाती थी। तो उस समय आप देखिए हमारे जो धर्म गुरु थे उन्होंने विरोध भी किया था। और आप सोचिए, आज सोचिए आप लोग कितना अच्छा काम कर गए हमारे महापुरुष।
आप लोगों ने राजा राम मोहन राय के बारे में सुना होगा। सार्वजनिक सेवाओं के प्रावधान के माध्यम से आवेतनिक देखभाल और घरेलू का कार्यों को पहचान व महत्व देना, राजनीतिक, आर्थिक, सार्वजनिक जीवन में निर्णय लेने के सभी स्तरों पर महिलाओं की पूर्ण व प्रभावशाली भागीदारी तथा नेतृत्व के समान अवसर सुनिश्चित करना, यौन और प्रजनन स्वास्थ्य और प्रजनन अधिकारों के लिए सार्वभौमिक पहुंच सुनिश्चित करना। और आप देखते होंगे कि महिलाओं की क्या समस्याएं हैं, उनका किस तरह से समाधान हो सकता है, इसे महिलाएं ही बाखूबी समझ सकती हैं। और इसीलिए कहते हैं कि राजनीति में 50% उन्हें आरक्षित रखिए, उनका उन्हें शामिल करिए। आप देखिए ना के बराबर हमारी राजनीति में महिलाओं की हिस्सेदारी रहती है, और रहती भी है तो पुरुष के नाम से पहुंचा पहचानी जाती थी, पति या पिता के नाम से पहचान मिलती है उन्हें। अगर हम लोग भारतीय संविधान में अगर प्रावधान देखें ना, तो भारत में नारियों नारियों को मौलिक अधिकार, मतदान का अधिकार, शिक्षा का अधिकार जैसे व्यापक अधिकार प्राप्त हैं। लेकिन अभी भी स्त्रियां अभाव में जिंदगी बिता रही हैं, इनका अधिकांश हिस्सा पिछड़ी हुई है और हमारे समाज में धीरे धीरे हालात बदल रहे हैं। आज कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जो नारियों से अछूता हो, और फिर भी इस दिशा में अभी बहुत कुछ करना शेष है। महिलाओं के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सशक्तिकरण के लिए संविधान और बंद और सरकार द्वारा किए गए प्रयास देख लीजिए। और आप देखिए हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, हमारे देश की पहली राष्ट्रपति प्रतिभा देवी पाटिल। महिलाओं के लिए संविधान की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद चौदह में कानूनी समानता की बात की गई है। अनुच्छेद पंद्रह तीन में जाति, धर्म, लिंग, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव ना करने की बात की गई है कि आपका क्या जेंडर है, आप महिला हैं, पुरुष हैं, क्या है, इससे कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद सोलह एक में लोक सेवाओं में बिना भेदभाव के अवसर की समानता की बात की गई है। अनुच्छेद उन्नीस एक में समान रूप से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है। अनुच्छेद इक्कीस में स्त्री और पुरुष दोनों को प्राण एवं दैहिक स्वाधीनता से वंचित न करने की बात की गई है। अनुच्छेद तेईस चौबीस में शोषण के विरुद्ध अधिकार समान रूप से प्राप्त हैं। अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में धार्मिक स्वतंत्रता दोनों को समान रूप से प्रदत्त है, पुरुष को और महिलाओं को। अनुच्छेद उनतीस तीस में शिक्षा और संस्कृति के अधिकार की बात की गई है और अनुच्छेद बत्तीस में संवैधानिक उपचारों के अधिकार की बात की गई है। और अगर आपके अधिकारों का हनन होता है, आप पुरुष हैं चाहे महिला हैं, तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल बत्तीस के तहत, और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगा। और आर्टिकल दो सौ छब्बीस, अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट की शरण ले सकते हैं। अनुच्छेद तैंतीस का में प्रस्तावित चौरासीवें संविधान संशोधन के जरिए लोकसभा में महिलाओं के आरक्षण की व्यवस्था की बात की गई, लेकिन मिला नहीं है ये। अनुच्छेद उनतालीस घा में पुरुषों स्त्रियों दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन के अधिकार की बात की गई है, लेकिन अभी भी आप देखिए जो सरकारी क्षेत्र है उसमें तो आप देखिए बराबर की बात हो रही है, लेकिन प्राइवेट क्षेत्र में अभी भी महिलाओं को कम वेतन दिया जाता है।
अनुच्छेद 40 में पंचायती राज संस्थाओं में तिहत्तरवें चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से आरक्षण की व्यवस्था है। अनुच्छेद 41 में आप देखेंगे बेकारी, बुढ़ापा, बीमारी, अन्य अनर्ह अभाव की दशा में सहायता पाने का अधिकार है महिलाओं को। अनुच्छेद 42 में महिलाओं हेतु प्रसूति सहायता प्राप्त की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद सैंतालीस में पोषाहार, जीवन स्तर, लोक स्वास्थ्य में सुधार करना सरकार का दायित्व है। अनुच्छेद इक्यावन का डा में भारत के सभी लोग ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। और अनुच्छेद तीन सौ बत्तीस का में प्रस्तावित चौरासी संविधान संशोधन के जरिए राज्य की विधानसभा में महिलाओं के लिए आरक्षण की बात कही गई है। ठीक है, ये अभी तक लेकिन किसी राज्य ने किया नहीं है। महिलाओं के लिए कुछ महत्वपूर्ण कानून अगर देखें, अश्लील कार्य गाने, भारतीय दंड संहिता में महिलाओं के प्रति अश्लील गाने और कार्य करना दोनों दंडनीय अपराध है। स्त्री की लज्जा हेतु भारतीय दंड संहिता में प्रावधान है आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन में। आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर इसके तहत बलात्कार अत्यंत जघन्य अपराध है। और दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ और छियासी है, लेकिन आप देखते हैं फिर भी दहेज चलता है। आईपीसी की धारा चार सौ चौरानवे पति या पत्नी के जीवित होते हुए विवाह करना दंडनीय अपराध है। हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के अंतर्गत दूसरे विवाह को प्रतिबंधित किया गया है। घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण के लिए अधिनियम दो हज़ार पाँच आया हुआ था। महिला आरोपी की दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर, गर्भ की चिकित्सीय समापन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर, भ्रूण लिंग चयन निषेध अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे, अनैतिक व्यापार व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, विशाख विशाखा दिशा निर्देश, कार्यस्थल पर महिलाओं के सम्मान की सुरक्षा के लिए वर्क प्लेस बिल दो हज़ार बारह की बात होती है। और आप देखिए इस तरह के तमाम कानून लाए गए हमारे देश में, लेकिन महिलाओं में जागरूकता कम है, जागरूक कम है, तो उन्हें उनके कानून के बारे में मालूम ही नहीं रहता है। और भारत में महिलाओं के विकास के लिए मुख्य ढांचागत प्रावधान, महिला बाल बाल कल्याण मंत्रालय ने उन्नीस सौ पचासी में मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक अंग के रूप में महिला बाल विकास विभाग की स्थापना की थी। महिला तथा बच्चों के समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए 30 जनवरी 2006 को इस विभाग को मंत्रालय का दर्जा दे दिया गया था। इस मंत्रालय की क्रियाकलाप के लिए कई स्वायत्त संगठन भी हैं, जैसे आप देखें राष्ट्रीय सार्वजनिक सहयोग और बाल विकास संस्थान, राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग, केंद्रीय सामाजिक कल्याण बोर्ड और राष्ट्रीय महिला कोष। और महिलाओं की देखभाल, सुरक्षा और मजबूतीकरण, शक्तिकरण, सशक्तिकरण के लिए कई योजनाएं भी लाई गई हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का शुभारंभ प्रधानमंत्री ने 22 जनवरी 2015 को पानीपत में किया था। और सभी 640 जिलों को कवर करने के लिए प्रधानमंत्री द्वारा 8 मार्च 2016 को राजस्थान के झुंझुनू में इसका विस्तारित किया गया था। प्रधानमंत्री कन्या समृद्धि योजना ये 22 जनवरी 2015 को योजना प्रारंभ हुई थी। बालिका कल्याण को बढ़ावा देने, उनके लिए सुरक्षित भविष्य सुनिश्चित करने के लिए एक छोटी जमा बचत योजना, पोषण राष्ट्रीय पोषण मिशन। प्रधानमंत्री ने देश भर में नवजात शिशुओं को सर्वोत्तम पोषण उपलब्ध कराने के लिए 8 मार्च 2018 को झुंझुनू में राष्ट्रीय पोषण मिशन 2022 पोषण अभियान की शुरुआत की थी।
और प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री इस योजना का उद्घाटन एक मई 2016 को बलिया उत्तर प्रदेश से किया था। इसके तहत आप देखें गरीबी रेखा के नीचे के लोगों को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन दिया जाता है महिलाओं के नाम से। महिला शक्ति केंद्र, गाँव में आंगनबाड़ी केंद्रों को महिलाओं के सशक्तिकरण के केंद्र के रूप में विकसित किया जाना। महिला ई हाट, मार्च 2016 में योजना का शुभारंभ हुआ था। महिला उद्यमियों के लिए एक ऑनलाइन डिजिटल विपणन मंच बनाने के लिए एसएचजी, एनजीओ और महिलाओं को अपने उत्पादों को बेचने के लिए बाजारों तक सीधी पहुँच की व्यवस्था। और आप देखें छह माह का मातृत्व अवकाश, बच्चों की समुचित देखभाल के लिए कामकाजी महिलाओं को कम से कम छह महीने के लिए भुगतान सहित अवकाश की सुविधा की बात की गई। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, महिला बाल विकास, महिला बाल कल्याण मंत्री द्वारा एक नौ दो हज़ार सत्रह को अनौपचारिक शुरुआत की थी। नगद प्रोत्साहन के मामले में मजदूरी के नुकसान के एवज में आंशिक मुआवजा प्रदान करने की व्यवस्था की गई है ताकि महिला पहले बच्चे के जन्म से पहले और बाद में पर्याप्त आराम कर सकें। और प्रदान किए गए नगद प्रोत्साहन से गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली महिलाओं के स्वास्थ्य में सुधार होगा। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान ये नवंबर 2016 में शुभारंभ किया गया था। हर महीने की 9 तारीख को गर्भवती महिलाओं को निश्चित समावेशी, गुणवत्तापूर्ण, प्रसवपूर्ण निःशुल्क जाँच और देखभाल की सुविधा प्रदान करता है। स्टैंडर्ड ऑफ इंडिया प्रधानमंत्री द्वारा अप्रैल 2016 में शुभारंभ किया गया था। इसका लक्ष्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति महिलाओं के बीच उद्यमिता को बढ़ावा देना था। एक स्थान पर केंद्रित योजना सखी ये मार्च 2015 में शुरुआत की थी। हिंसा से प्रभावित महिलाओं के लिए एक स्थान पर चिकित्सा, पुलिस, कानूनी और मानसिक सामाजिक परामर्श प्रदान करना इसका लक्ष्य था। मोबाइल फोन में पैनिक बटन, सभी महिलाएँ फोन में 2017 से पैनिक बटन लगाने के आदेश दिए गए थे। महिला हेल्पलाइन एक सौ इक्यासी का सार्वभौमिकरण, विधवा आश्रय गृह, परिवार की सहायता से वंचित विधवाओं को सम्मानीय जीवन जीने में सक्षम बनाना, अब तक के सबसे बड़े विधवा आश्रम गृह का वृंदावन में निर्माण हुआ। अब आप देखिए कोई महिला का पति अगर खत्म हो जाता है, विधवा हो जाती है, तो उसमें उसका क्या कसूर है, लेकिन आप देखिए उसके साथ किस तरह का भेदभाव किया जाता है। स्वादा स्वाधार गृह, स्वाधार गृह योजना कठिन परिस्थितियों में फंसी महिलाओं को लक्षित करती है। इन महिलाओं के आश्रय, भोजन, कपड़े, स्वास्थ्य के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने पर विचार करती है। महिलाओं का कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से संरक्षण, और इसमें आप देखेंगे कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न अधिनियम 2013 लागू है। ऑनलाइन शिकायत दर्ज कराने के लिए सी बॉक्स शुरू किया गया है। और पंचायतों के लिए निर्वाचित महिला प्रतिनिधियों का प्रशिक्षण, महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना जो कृषि से जुड़ी महिलाओं की वर्तमान स्थिति में सुधार करने और उन्हें सशक्त बनाना, महिलाओं के लिए प्रशिक्षण और रोजगार कार्यक्रम। या आप देखेंगे यह कार्यक्रम महिला और बाल विकास मंत्रालय ने उन्नीस सौ छियासी सतासी में शुरू किया था। इस कार्यक्रम के अंतर्गत 16 वर्ष या इससे अधिक उम्र की महिलाओं को कौशल विकास द्वारा स्वरोजगार के योग्य बनाना। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना, इस योजना की शुरुआत 2004 में हुई थी और इसके अंतर्गत उन पिछड़े और ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं को साक्षर बनाना है जहां की शिक्षा की दर राष्ट्रीय महिला शिक्षा दर से कम है।
और किशोरियों के सशक्तिकरण के लिए राजीव गांधी योजना सबला, ये आप देखें ये कार्यक्रम महिला बाल विकास मंत्रालय द्वारा 1 अप्रैल 2011 को शुरू की गई थी। और इस कार्यक्रम के अंतर्गत आप देखेंगे 11 से 18 वर्ष की किशोरियों को पौष्टिक आहार और आयरन की गोलियां सहित कई अन्य कई चिकित्सीय चिकित्सा दिए जाते हैं। इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना, यह कार्यक्रम महिला बाल विकास मंत्रालय ने 28 अक्टूबर 2010 को शुरू की थी। और इस योजना के अंतर्गत तेरह उन्नीस साल या इससे अधिक उम्र की महिलाओं को पहले दो बच्चों के जन्म के समय वित्तीय सहायता दी जाती है। सुपोषित महिला अभियान, किशोरियों व गर्भवती महिलाओं को कुपोषण से मुक्ति दिलाने के उद्देश्य से कोटा राजस्थान में शुरुआत हुई थी। एक बात और आप लोग याद रखिएगा यहाँ कि इस तरह के फैक्ट आप लोग आंसर राइटिंग करते या निबंध कर, लिखते समय डाल दिया करिएगा, या आपसे कहीं इंटरव्यू में पूछा जा रहा है तो वहाँ भी बता दिया करिएगा, तो आप लोगों को थोड़ा वजन रहेगा आपके आंसर राइटिंग में। तो इस तरह से आप देखेंगे राष्ट्रीय महिला आयोग, महिला दिवस और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बारे में एक सामान्य जानकारी आपके लिए हो गई। और महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में जो भारतीय संविधान में कानून में सरकार की तरफ से जो योजनाएं लाई जाती हैं उनके बारे में भी बता दिया है। और भी अगर किसी टॉपिक के बारे में आपको जानना होता है ना तो आप लोग बता सकते हैं, हम लोग उस टॉपिक के बारे में बात करते रहेंगे, कहीं कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए।